हेलो नमस्कार दोस्तों, ABC COACHING में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में क्लास टेंथ मैथमेटिक्स का जो है एक्सरसाइज एनसीईआरटी बुक से एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर वन को देखने वाले हैं। इसमें इस एक्सरसाइज में जितने भी सवाल दिए जाते हैं सारे के सारे सवाल इसी प्रकार के दिए जाते हैं। जैसे रूट थ्री का आपसे पूछ दिए जाएंगे कि अपरिमेय संख्या रूट थ्री है तो इसको सिद्ध कीजिए। रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, इसको सिद्ध कीजिए। तो आज जो है कंप्लीट या सबसे आसान भाषा में आप लोगों को हम बताने का प्रयास करते हैं। देखिएगा, एक चीज़ और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में, चाहे आप किसी भी बोर्ड के बच्चे हैं, हंड्रेड परसेंट पूछे ही जाते हैं। तो आइए इसको शानदार तरीके से सीखते हैं। सबसे पहले इस तरह के सवाल में हम क्या करते हैं, सबसे पहला काम रूट पाँच को अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम मान लेंगे, माना कि माना कि रूट फाइव जो है एक परिमेय संख्या है। कौन सी संख्या है? परिमेय संख्या, ऐसा हम मान लिए। ठीक है, हमको सिद्ध क्या करना है, अपरिमेय संख्या। लेकिन हमने मान क्या लिया कि गुरुजी यह जो है परिमेय संख्या है। अब जैसे हमने माना ये परिमेय संख्या है, तब हम क्या लिख सकते हैं, सर परिमेय संख्या वह संख्याएं होती है जिसे हम पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं। तो क्या हम इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं, रूट फाइव बाय वन अब बराबर पी बटे क्यू लिख सकते हैं इस तरीके से हम इसको? जी बिल्कुल लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं? क्योंकि हमने मान लिया है यह जो है एक क्या है, परिमेय संख्या है, और परिमेय संख्या वह संख्या होती है जिसे हम पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं। तो हमने इसको लिख दिया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका वर्ग कर देंगे। यहाँ पे लिखेंगे दोनों तरफ, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर। अब हम क्या करेंगे, इसमें दोनों तरफ वर्ग कर देंगे, एल एच एस और आर एच एस दोनों तरफ क्या करेंगे, वर्ग करेंगे। तो देखिएगा वर्ग करने पर क्या हो जाएगा, देखिएगा वर्ग जैसे करेंगे तो ये हो जाएगा रूट फाइव बाय वन, नीचे में कुछ नहीं तो वन है, इसका स्क्वायर अब बराबर पी बाय क्यू का फिर हम कर देंगे स्क्वायर। अब यहाँ से इसको हम जैसे सॉल्व करेंगे तो ये रूट पाँच गुना रूट पाँच, इधर देखिएगा रूट पाँच अब गुना में फिर से रूट पाँच, अब दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, रूट पाँच गुना रूट पाँच, तो रूट पच्चीस, अब इसका वर्गमूल निकल कर आ जाएगा पाँच। तो ये इस प्रकार से हम इसको जो है कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाँच निकल कर आ गया ना, तो पाँच बटे एक का एक ही रह जाएगा, अब बराबर ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, P square by Q square. अब इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई गुना कर देंगे। क्या कर देंगे, इसको हम जो है क्रॉस मल्टीप्लाई गुना कर देंगे। तो गुना कर दीजिए, ये इसके साथ गुना हो जाएगा, ये इधर गुना हो जाएगा, तो ये क्या निकल जाएगा, पी स्क्वायर। यहाँ देखिए ये क्रॉस मल्टीप्लाई गुना हुआ एक के साथ, तो ये पी गुना एक पी स्क्वायर निकल गया, और ये इसके साथ गुना हो जाएगा तो फाइव क्यू का स्क्वायर निकल कर आ गया, निकल कर आ गया। तो यहाँ देखिएगा ये जब मेरा निकल कर आ गया, इसको आप बना दीजिए समीकरण नंबर वन, या नहीं भी बनाइएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से हमें समझ में क्या आ रहा है, तो यहाँ से हमें यह समझ में आ रहा है कि यहाँ पे आ, पी जो है, पी स्क्वायर जो है क्या पाँच से विभाज्य है, पाँच से विभाज्य है। अब ये कैसे होगा, देखिए विभाज्य है कैसे, देखिए सपोज आप मान लीजिए कि ये पी स्क्वायर बराबर फाइव क्यू स्क्वायर है, है ना, तो पी स्क्वायर जो निकलेगा वो क्या पाँच से विभाज्य नहीं होगा। जैसे यहाँ देखिए इसका मान कुछ भी ले लीजिए आप, इसका मान कुछ भी ले लीजिए, तो जैसे वो पाँच का मल्टीपल होना चाहिए। जैसे हम इधर निकला है ना फाइव क्यू स्क्वायर, तो देखिए जब भी आपको इस तरह से मिलेगा तो सपोज आप मान लीजिए हम क्यू का मान में दो रख दिए तो पाँच गुना दो, तो दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, तो चार पंचे बीस, बीस निकला, बीस निकला ना, तो क्या बीस पाँच का पाँच से विभाज्य नहीं होगा, हो जाएगा, तो वो बिल्कुल भी पाँच से विभाज्य होगा। ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखिए। तो यहाँ से हमें समझ में आया कि ये जो है पाँच से विभाज्य होगा, इसलिए पी भी, इसलिए जो है, इसलिए यहाँ थोड़ा सा स्टेटमेंट का यूज करना पड़ेगा आपको, इसलिए पी भी, पी भी पाँच से, पाँच से विभाज्य है, विभाज्य है। ठीक है, ये भी क्या होगा, पाँच से विभाज्य होगा। जब ये पाँच से विभाज्य होगा तब इसके आगे स्टेप हम क्या करेंगे, देखिएगा, तब हम पुनः लेट मान लेंगे। क्या करेंगे, मान लेंगे, और p equal to five के हमने मान लिया, p equal to क्या मान लिया हमने, फाइव के हमने मान लिया। अब इसको क्या करेंगे, इसी को समीकरण वन में पुट कर देंगे। ये है ना समीकरण वन, समीकरण वन में मान पुट कीजिए, समीकरण वन में p का मान, मान रखने पर, अब हम क्या करेंगे, p का जो मान है वो समीकरण वन में रख देंगे। तो समीकरण वन क्या क्या है, p square बराबर फाइव क्यू का स्क्वायर है। अब यहाँ पे देखिएगा हम मान पुट करते हैं यहाँ पे, तो P के जगह पे कितना मान पुट कर देंगे, फाइव के, तो फाइव के का क्या हो जाएगा, स्क्वायर बराबर फाइव क्यू स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ से देखिएगा ये क्या निकल कर आ जाएगा, तो ये निकल आ जाएगा पच्चीस के स्क्वायर बराबर फाइव क्यू का स्क्वायर निकल कर आ जाएगा, आ जाएगा ना। तो यह पाँच से ये पाँच से ये पच्चीस कट जाएगा पाँच बार में, तो फाइनली यहाँ पे निकल कर क्या आ गया, फाइव के स्क्वायर। तो फाइव के स्क्वायर अब बराबर फाइव के स्क्वायर बराबर इधर बचा हुआ क्या रह गया, क्यू स्क्वायर, क्यू स्क्वायर। तो यहाँ से हमें ये चीज़ें पता चला कि ऊपर में हमने देखा यहाँ पे P का पाँच जो है गुणनखंड है, तो यहाँ से Q का भी तो पाँच गुणनखंड निकल कर आ गया। तो यहाँ से हमको ये चीज़ें पता चल जाएगा, क्या पता चल जाएगा कि सर P एवं Q, P एवं Q का उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ जो है ये भ है, ठीक है, उभयनिष्ठ गुणनखंड, उभयनिष्ठ गुणनखंड पाँच है। उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, पाँच है। मतलब ये चीज़ें पता चला कि दोनों का एक कॉमन उभयनिष्ठ गुणनखंड निकल कर आ गया पाँच। किसका, दोनों का, P का भी, P का भी और Q का भी। तो आपको इस तरह के सवाल में जो है, जैसे इस तरह का सवाल आप लोगों को दिया जाता है इसमें, तो इसमें P और Q का दोनों का आपको उभयनिष्ठ गुणनखंड अगर पाँच निकाल लेते हैं तो इस विरोधाभास से हम ये कह सकते हैं कि जो रूट फाइव है, रूट फाइव एक कैसी संख्या है, अपरिमेय संख्या है, और यह जो है संख्या है यह हमारा सिद्ध हो चुका है। ठीक है, ये हमारा सिद्ध हो चुका है। तो आपको ये कंप्लीट इस प्रकार से पूरा का पूरा सॉल्व करने होंगे, तब जा कर के आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इसी प्रकार से आप सीख गए तो कमेंट सेक्शन में यस टाइप करके और आप जो है अपने कॉपी में 1.3 का जितना भी सवाल बचा हुआ है, रूट थ्री को सिद्ध करने के लिए दिया जाता है, वन बाय रूट टू को सिद्ध करने दिया जाता है, रूट टू को सिद्ध करने दिया जाता है, इस सारे प्रश्न को सेम इसी पैटर्न के आधार पर आप इसे बना लीजिएगा। होप वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।